हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Study Team में। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और आज की क्लास में हम सामान्य हिंदी के 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि काली घटा का घमंड घटा पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार है। ठीक, काली घटा का घमंड घटा प्रयुक्त, इसमें प्रयुक्त अलंकार बताना है कि अलंकार कौन सा होगा। तो ऑप्शन ए है यमक अलंकार, ऑप्शन बी है रूपक अलंकार, ऑप्शन सी है मान, मानवीय अलंकार होगा, मानवीय अलंकार, ऑप्शन डी है अनुप्रास अलंकार। तो इसमें कौन सा अलंकार होगा? तो इसमें होगा यहाँ पे जो घटा का प्रयोग हुआ है, यहाँ पे एक बार घटा का प्रयोग हुआ है, यहाँ पे एक बार घटा का प्रयोग हुआ है, तो इन दोनों का अर्थ क्या है? इन दोनों का अर्थ यहाँ पे अलग अलग है। पहले घटा का अर्थ क्या है? तो यहाँ पे पहले घटा का अर्थ है बदली और दूसरे घटा का अर्थ क्या है? तो दूसरे घटा का अर्थ है कम होना, कम होना, ये क्या है? इसका अर्थ है। तो कौन सा अलंकार होगा? तो ये होगा यमक अलंकार। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है निम्न विकल्पों में में पुल्लिंग शब्द कौन सा है? ठीक है, पुल्लिंग शब्द बताना है कि इसमें पुल्लिंग शब्द कौन सा है। तो ऑप्शन ए सेना, ऑप्शन बी है कुटुंब, ऑप्शन सी है धरती और ऑप्शन डी है मणि। तो इसमें पुल्लिंग कौन सा है हमको बताना है। तो क्या है कि सेना क्या है? ये ये स्त्रीलिंग है। ठीक है, धरती क्या है? ये भी स्त्रीलिंग है। मणि क्या है? ये भी स्त्रीलिंग है। कुटुंब क्या है? ये ये पुल्लिंग है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। ठीक है, अगला है असंगत संगम, संवाद, संतोष, संस्कार, संयुक्त आदि शब्दों में उपसर्ग है। संगम, संवाद, संतोष, संस्कार, संयुक्त आदि शब्दों में कौन सा उपसर्ग लगा है हमको वो बताना है। तो ऑप्शन ए सम, ऑप्शन बी है सण, ऑप्शन सी है सत्र और ऑप्शन डी है सन। तो इसमें कौन सा अलंकार लगा है? सॉरी, इसमें कौन सा उपसर्ग लगा है हमको बताना है। तो अगर हम सम का संगम का करेंगे, संगम, संगम का संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? तो इसका होगा सम प्लस गम। ठीक है, इसी तरह संवाद का हम करेंगे तो संवाद का, तो इसका होगा सम प्लस वाद। इसी तरह संतोष का करेंगे, संतोष, तो इसका क्या होगा? तो इसका होगा सम, सम प्लस तोष। ठीक है, इसी तरह संस्कार का, संस्कार इसका करेंगे तो क्या होगा? तो इसका होगा सम प्लस कार। ठीक है, इसका क्या होगा? तो सम प्लस कार होगा। संयुक्त का करेंगे तो संयुक्त का तो ये होगा सम प्लस युक्त। तो इन सब में कौन सा, इन सब में कौन सा उपसर्ग होगा? तो इन सब में यहाँ पे सम है, यहाँ पे भी सम है, यहाँ पे भी सम है, यहाँ पे, यहाँ पे भी है, कौन सा उपसर्ग हो जाएगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है दिए गए विकल्पों में से सही वाक्य का चयन करें।
ऑप्शन ए तलवार एक उपयोगी औलाद है, ऑप्शन बी है तलवार एक उपयोगी शस्त्र है, ऑप्शन सी है तलवार एक उपयोगी शस्त्र है और ऑप्शन डी है तलवार एक उपयोगी अस्त्र है। तो इसमें सही वाक्य हमको बताना है कि इसमें सही वाक्य कौन सा होगा। तो तलवार एक उपयोगी फौलाद है, कौन सा होगा इसमें सही वाक्य? तो इसमें होगा कि तलवार एक उपयोगी क्या है, शस्त्र है। तलवार एक उपयोगी शस्त्र है, ठीक है। ये क्या होगा? ये होगा ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अगला है, दिए गए विकल्प में से सही का चयन कर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, ठीक है। जब कंधे पर यहाँ पे खाली स्थान है का भार पड़ेगा तब यहाँ पे भी खाली स्थान है का भाव मालूम हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा वो हमको बताना है। तो ऑप्शन ए बीबी घर, ऑप्शन बी है दोस्ती रुपया, ऑप्शन सी है मजबूरी गली कूचों और ऑप्शन डी है गृहस्थी आटे दाल। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा? तो यहाँ पे भरा जाएगा कि जब कंधे पर गृहस्थी, यहाँ पे गृहस्थी होगा, गृहस्थी का भार पड़ेगा तब यहाँ पे क्या होगा, आटे दाल, आटे दाल का भाव मालूम हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, इनमें से कौन सा शब्द अंग्रेजी में अपनाया गया है जिसका अर्थ भिन्न होता है? ठीक है, इनमें इनमें से कौन सा शब्द अंग्रेजी में अपनाया गया है जिसका अर्थ भिन्न होता है? तो ऑप्शन ए जगन्नाथ, ऑप्शन बी ईश्वर, ऑप्शन सी प्रभु और ऑप्शन ए भगवान। तो कौन सा शब्द है जो अंग्रेजी में अपनाया गया है और जिसका अर्थ क्या होता है, भिन्न होता है? ठीक है, तो ये क्या है? तो ये है ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, जगन्नाथ क्या है शब्द, ये अंग्रेजी से अपनाया गया है जिसका अर्थ क्या होता है, भिन्न होता है। हिंदी में जग का अर्थ क्या होता है, संसार होता है, और अंग्रेजी में इसका अर्थ क्या होगा, तो इसका अर्थ होगा लोटेनुमा बर्तन होगा। ठीक है, इसका अर्थ क्या, इसका अर्थ क्या होगा, लोटेनुमा बर्तन। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वाक्य छाटिए। ठीक है, शुद्ध वाक्य छाटना है कि इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा होगा। तो ऑप्शन है वह शायद शायद से आज आएगा, ऑप्शन बी है चाकू से बच्चों को काटकर फल दो, ऑप्शन सी है मेरे जूते तुमसे अच्छे हैं, और ऑप्शन डी है गांधी जी ईश्वर के पक्के भक्त थे। तो इसमें शुद्ध वाक्य छाटना है। तो इसमें शुद्ध वाक्य क्या होगा? तो इसमें शुद्ध वाक्य होगा कि गांधी जी ईश्वर के गांधी जी ईश्वर के पक्के भक्त थे। इसमें क्या है, ये शुद्ध वाक्य है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प स्मरण का विलोमार्थी शब्द है? ठीक है, स्मरण का आपको विलोमार्थी शब्द बताना है कि कौन सही है। तो ऑप्शन ए है अनुस्मरण, अनुस्मरण, विस्मरण, यहाँ पे अनुस्मरण होगा, ये नहीं होगा। ठीक है, ऑप्शन बी है स्मरण, ऑप्शन सी है विस्मरण और ऑप्शन डी है अनुस्मरण। तो कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा? स्मरण का विलोमार्थी क्या होगा? तो स्मरण का स्मरण का विलोमार्थी होगा विस्मरण। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, अगला है, अगला है सुधि शब्द के अंत में क्या जोड़ने पर शब्द बहुवचन बन जाएगा? ठीक है, सुधि शब्द के अंत में क्या जोड़ने पर शब्द बहुवचन बन जाएगा? तो ऑप्शन ए जन, ऑप्शन बी है वृंद, ऑप्शन सी है गण और ऑप्शन डी है वर्ग। तो सुधि शब्द के अंत में हम क्या जोड़ेंगे कि ये बहुवचन बन जाएगा? तो इसमें हम जोड़ेंगे सुधि जन। अगर हम जन इसमें जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा? ये बहुवचन बन जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है कि अमृत और विष किसकी रचनाएं हैं? अमृत और विष किसकी रचनाएं हैं हमको बताना है। तो ऑप्शन है सुमित्रानंद पंत, ऑप्शन बी अमृत लाल नागर और ऑप्शन सी है केदारनाथ अग्रवाल और ऑप्शन डी है अब्दुल बिस्मिल्लाह खां। तो हमको बताना है कि अमृत और विष किसकी रचना है। तो अमृत और विष किसकी रचना है? तो अमृत और विष क्या है? अमृतलाल नागर की रचना है। ठीक है, अमृतलाल नागर की रचना है। इनके और उपन्यास कौन कौन से हैं? तो इनके और उपन्यास हैं सुहाग के नुपुर, सुहाग के नुप नुपुर नुपुर और क्या है? और शतरंज के मोहरे, शतरंज के मोहरे, बूंद और मोती, बूंद और मोती, ये क्या है इनके यहाँ पे आदि इनकी क्या है रचना है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। निम्न में से किस विकल्प में त्रुटि नहीं है? ठीक है, हमको बताना है कि इसमें त्रुटि नहीं है। तो ऑप्शन है उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिए, ऑप्शन बी है मैंने उस कागज में हस्ताक्षर कर दिए, ऑप्शन सी है उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिए और ऑप्शन ए मैंने हस्ताक्षर कर दिए उस कागज पर। तो इसमें किस हमको बताना है कि किस विकल्प में क्या है त्रुटि है। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो इसमें होगा कि उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिया है, यहाँ पे हमको बताना है कि इसमें त्रुटि नहीं है। ठीक है, हमको त्रुटि नहीं बताना है। तो कौन सा होगा? तो ये होगा कि उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिए, उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिए, क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है कि तीन बेर खाती थी तीन बेर खाती है, इस वाक्य में प्रयुक्त अलंकार पहचानना है। ठीक है, अलंकार बताना है कि तीन बेर खाती थी तीन बेर खाती है, इसमें कौन सा अलंकार होगा? तो ऑप्शन है श्लेष अलंकार, ऑप्शन बी है यमक अलंकार, ऑप्शन सी है रूपक अलंकार और ऑप्शन डी है उत्प्रेक्षा अलंकार। तो इसमें कौन सा अलंकार होगा? तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बेर शब्द और यहाँ पे भी बेर शब्द क्या है, दो बार प्रयोग किया गया है, लेकिन यहाँ पे इन दोनों का अर्थ अलग अलग है। पहले बेर का अर्थ क्या होगा? एक बेर का अर्थ होगा, एक बेर का अर्थ क्या होगा? तो एक बेर का अर्थ होगा बार या दफा। ठीक है, और दूसरे बेर का अर्थ होगा खट्टा मीठा फल, ठीक है, ये क्या होगा? तो ये कौन सा अलंकार हो जाएगा? तो ये होगा यमक अलंकार, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प संक्षिप्त का विलोम शब्द है? ठीक है, संक्षिप्त का हमको विलोम शब्द बताना है कि संक्षिप्त का विलोम शब्द क्या होगा। तो ऑप्शन ए सीमा, ऑप्शन बी है स्थिर, ऑप्शन सी है विकास और ऑप्शन डी है विस्तृत। तो संक्षिप्त का विलोम क्या होगा? तो संक्षिप्त का विलोम होगा विस्तृत, ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है। संक्षिप्त का विलोम क्या होगा? तो विस्तृत होगा। सीमा का विलोम क्या होगा? तो सीमा या सीमा नहीं है, सीमा, सीमा का विलोम क्या होगा? तो सीमा का विलोम होगा असीम। सीमा का विलोम क्या होगा? तो इसका होगा असीम। स्थिर का क्या होगा? तो स्थिर का क्या होगा? तो स्थिर का होगा अस्थिर, ठीक है। और विकास का क्या होगा? तो विकास का होगा ह्रास या विनाश, या विनाश, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प प्रत्यक्ष शब्द का समानार्थी शब्द है? ठीक है, प्रत्यक्ष शब्द का समानार्थी शब्द बताना है कि क्या होगा। तो ऑप्शन ए अविस्मरणीय, ऑप्शन बी है नक्षत्र, ऑप्शन सी है साक्षात और ऑप्शन डी है भावस्मरणीय। तो प्रत्यक्ष शब्द का समानार्थी क्या होगा? तो प्रत्यक्ष शब्द का क्या है समानार्थी क्या होगा? तो ये होगा साक्षात, ठीक है। साक्षात क्या होगा? ये प्रत्यक्ष शब्द का समानार्थी शब्द होगा, ठीक है। अगला है, चरण कमल बंदे हरि राई, चरण कमल बंदो हरि राई पंक्ति में चरण कमल का अर्थ क्या है? ठीक है, चरण कमल का अर्थ बताना है कि क्या है। तो ऑप्शन है कमल के फूल पर पैर, ऑप्शन बी है पैरों पर कमल के फूल, ऑप्शन सी है पैर और कमल का फूल और ऑप्शन डी है कमल के फूल जैसे पैर। तो क्या होगा कि चरण कमल बंदे हरि राई, बंदो हरि राई, इस पंक्ति में चरण कमल का अर्थ क्या होगा? तो इसमें चरण कमल का अर्थ होगा कमल के फूल जैसे पैर, कमल के फूल जैसे पैर, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, खिचड़ी किस प्रकार का शब्द है? खिचड़ी किस प्रकार का शब्द है? तो ऑप्शन है विदेशज, ऑप्शन बी है देशज, ऑप्शन सी है तद्भव और ऑप्शन डी है तत्सम। तो खिचड़ी क्या है, किस प्रकार का शब्द है? तो ये देशज शब्द है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, निम्न में से उचित शब्द का चयन करें, ठीक है, उचित शब्द का चयन करना है कि इसमें कौन सा शब्द क्या है, उचित मतलब शुद्ध शब्द है, ठीक है, औद्योगिक कौन वर्तनीय रूप से शुद्ध लिखा गया है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो औद्योगिक कैसे लिखा जाता है? तो यह होगा औद्योगिक, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें होगा इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है, औद्योगिक, औद्योगिक, ठीक है, ऐसे लिखा जाएगा। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है, आए थे हरि भजन को ओटे लगे कपास, कहावत का अर्थ कौन से विकल्प में बताता है? विकल्प में बताता है, ठीक है। आए थे हरि भजन को ओटे लगे कपास, कहावत का अर्थ हमको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा इस कहावत का अर्थ क्या है। तो ऑप्शन है हरि भक्ति का मार्ग कठिन होता है, ऑप्शन बी ईश्वर भक्ति को छोड़कर व्यापार में लग जाना, ऑप्शन सी उद्देश्य की प्राप्ति में असफल होना, और ऑप्शन डी किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर किसी अन्य कार्य में लग जाना। तो आए थे हरिभजन को ओटे लगे कपास, इस कहावत का अर्थ क्या होगा? तो इसका होगा किसी कार्य के किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर किसी अन्य कार्य में लग जाना, ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है, परीक्षा में कठिन प्रश्नों को देखकर मेरी अक्ल चकराने लगी, वाक्य में आए मुहावरे का अर्थ कौन सा विकल्प दर्शाता है? ठीक है, परीक्षा में कठिन प्रश्नों को देखकर मेरा मेरी अक्ल चकराने लगी, इस वाक्य में आए मुहावरे का अर्थ कौन सा विकल्प दर्शाता है? तो ऑप्शन है अनदेखा करना, ऑप्शन बी है शर्मिंदा होना, ऑप्शन सी है गुस्से से भर जाना, और ऑप्शन डी है कुछ समझ में न आना। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर डी, कुछ समझ में न आना, इसका क्या होगा अर्थ होगा, मुहावरे का अर्थ, ठीक है। अगला है, दिए गए विकल्पों में से किसका किस दिए गए विकल्प में से कौन सा विकल्प अंगना शब्द का समानार्थी है? ठीक है, अंगना शब्द का समानार्थी बताना है कि क्या होगा। तो ऑप्शन ए आंगन, ऑप्शन बी है पल्लू, ऑप्शन सी है गांव, और ऑप्शन डी है स्त्री। तो अंगना शब्द का अंगना शब्द का समानार्थी क्या होगा? तो अंगना शब्द का समानार्थी होगा स्त्री, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। स्त्रीलिंग शब्द होते हैं, स्त्रीलिंग शब्द होते हैं, हमको बताना है कि स्त्रीलिंग शब्द कौन से होते हैं। तो ऑप्शन ए देशों के नाम, ऑप्शन बी है पर्वतों के नाम, ऑप्शन सी है वृक्षों के नाम, और ऑप्शन डी है नक्षत्रों के नाम। तो स्त्रीलिंग शब्द कौन होते हैं? तो देशों के नाम क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। पर्वतों के नाम भी पुल्लिंग होते हैं। वृक्षों के नाम क्या होते हैं? ये भी पुल्लिंग होते हैं। नक्षत्रों के नाम क्या होता है? स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है, नक्षत्रों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, लेकिन इसमें क्या है कि कुछ नक्षत्रों के नाम पुल्लिंग भी होते हैं, ठीक है। कौन कौन से? तो हम उसको लिखते हैं कि नक्षत्रों के नाम, कुछ नक्षत्रों के नाम पुल्लिंग भी होते हैं। क्या होते हैं? तो पुल्लिंग, पुल्लिंग भी होते हैं। कौन कौन से हैं? तो उसको लिखते हैं हम। तो ये अश्विनी, अश्विनी और पुनर्वसु।
पुष्प, पुष्य, यहाँ पे होगा पुष्य, पुष्य होगा, हस्त होगा, हस्त होगा, और उसके बाद मूल होगा, मूल होगा, उसके बाद श्रवण होगा, श्रवण, श्रवण, फिर उत्तरा भाद्रपद होगा, उत्तरा भाद्रपद होगा, फिर होगा पूर्वा भाद्रपद, पूर्वा भाद्रपद। ये सब क्या है? ये सब ये ये सब नक्षत्रों के नाम क्या है? ये सब पुल्लिंग में होते हैं, ठीक है। बाकी सब नक्षत्रों के नाम क्या होते हैं? स्त्रीलिंग में होते हैं। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है अगला है सूरदास और नंद दास की काव्य रचनाओं की भाषा कौन सी थी? सूरदास और नंददास की काव्य भाषाओं काव्य रचनाओं की भाषा कौन सी थी? तो ऑप्शन है संस्कृत, ऑप्शन बी है खड़ी बोली, ऑप्शन सी है ब्रज भाषा और ऑप्शन डी है प्राकृतिक। तो सूरदास और नंददास की काव्य रचनाओं की भाषा क्या थी? तो वो ब्रज भाषा थी। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है इन वाक्यों को सही क्रम में लगाइए, ठीक है। इन वाक्यों को सही क्रम में लगाना है और बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा कि इन वाक्यों को सही क्रम में लगाएंगे जिससे सार्थक वाक्य का निर्माण होगा, ठीक है। तो पहला है ए है रावण तो सिर्फ रावण है, बी है रावण दुनिया में इस नाम का दूसरा कोई व्यक्ति नहीं है, सी है राजा धीराज लंकाधिपति महाराज रावण को दशानन भी कहते हैं, और ऑप्शन डी है राम तो बहुत बहुत मिल जाएंगे लेकिन रावण नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन के अनुसार इसको हम एक एक करके बैठाते हैं और देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, पहले हम बी लेंगे, फिर उसके बाद ए लेंगे, फिर उसके बाद डी लेंगे और उसके बाद सी लेंगे। तो पहले बी है कि रावण दुनिया में इस नाम का दूसरा कोई व्यक्ति नहीं है, रावण तो सिर्फ रावण है, राजा धीराज लंकापति लंकाधिपति महाराज रावण को दशानन भी कहते हैं, राम तो बहुत मिल जाएंगे लेकिन रावण नहीं। ये क्या है, अगर हम इसको एक साथ मिला के पढ़ेंगे तो ये सार्थक नहीं बैठेगा, ठीक है, सार्थक नहीं बैठेगा। तो कौन सा होगा? तो इसके बाद हम दूसरा number option number B check करेंगे। तो पहले हम बी लेंगे, फिर सी लेंगे, फिर ए लेंगे और डी लेंगे। तो बी है रावण दुनिया में इस नाम का दूसरा कोई व्यक्ति नहीं है, राजा धीराज लंकाधिपति महाराज रावण को दशानन भी कहते हैं, रावण तो रावण रावण तो सिर्फ रावण है, राम तो बहुत मिल जाएंगे लेकिन रावण नहीं। ये भी क्या है, ये अगर हम इसको भी अगर एक साथ पढ़ेंगे तो ये भी सार्थक तरीके से नहीं बैठेगा, ठीक है। इसीलिए ऑप्शन नंबर सी अब देखेंगे कि सी बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। तो हम पहले लेंगे बी, फिर उसके बाद डी, फिर ए और सी। तो बी लेंगे कि रावण दुनिया में इस नाम का दूसरा कोई व्यक्ति नहीं है, राम तो बहुत मिल जाएंगे लेकिन रावण नहीं, रावण तो सिर्फ रावण है, राजा धीराज लंकाधिपति महाराज रावण को दशानन भी कहते हैं। ये क्या है, अगर इसको हम सा, एक साथ पढ़ेंगे तो ये सार्थक क्रम से बैठेगा। चलिए हम इसको पढ़ के देखते हैं। तो रावण दुनिया में इस नाम का दूसरा कोई व्यक्ति नहीं है, व्यक्ति नहीं है। राम तो बहुत मिल जाएंगे लेकिन रावण नहीं, रावण तो सिर्फ रावण है। राजा धीराज लंकाधिपति महाराज रावण को दशानन भी कहते हैं। तो क्या है, ये सार्थक तरीके से बैठ रहा है और वाक्य क्या निर्माण हो रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, सालों बाद उसका प्रवासी पति लौटा, इस वाक्य में कौन सा शब्द विशेषण है। ठीक है, सालों बाद उसका प्रवासी पति लौटा, इस वाक्य में हमको विशेषण बताना है कि इसमें विशेषण क्या होगा। तो ऑप्शन ए सालों, ऑप्शन बी है लौटा, ऑप्शन सी है प्रवासी और ऑप्शन ए पति। तो सालों बाद उसका पति, उसका प्रवासी पति लौटा, तो इसमें विशेषण क्या होगा? तो इसमें विशेषण होगा क्या है, तो इसमें विशेषण होगा कौन सा, तो इसमें प्रवासी क्या है, ये विशेषण होगा। ठीक है, प्रवासी विशेषण होगा, ऑप्शन नंबर सी सही है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला है कि निम्नलिखित विकल्पों में पुल्लिंग शब्द कौन सा है। ठीक है, पुल्लिंग शब्द बताना है कि इसमें पुल्लिंग शब्द कौन है। तो ऑप्शन ए पक्षी, ऑप्शन बी है राशि, ऑप्शन सी है चील और ऑप्शन ए कुर्सी। तो इसमें पुल्लिंग कौन सा होगा? तो इसमें क्या है कि कुर्सी क्या है, ये स्त्रीलिंग है। ठीक है, चील क्या है, ये भी स्त्रीलिंग है, राशि क्या है, ये भी स्त्रीलिंग है और पक्षी क्या है, ये पुल्लिंग है। ठीक है, पक्षी क्या है, पुल्लिंग शब्द है। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प निशीथ का अर्थ है। निशीथ का अर्थ बताना है कि निशीथ का अर्थ क्या होगा। तो ऑप्शन ए चंद्रमा, ऑप्शन बी आधी रात, ऑप्शन सी है निशा में स्थिर रहना और ऑप्शन डी है भानु। तो निशीथ का अर्थ क्या होगा? तो निशीथ का अर्थ होगा आधी रात। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, काजल की रेखा सी कतार है खजूर की, काजल की रेखा सी कतार है खजूर की, इस पंक्ति में अर्थालंकार का कौन सा भेद झलकता है। ठीक है, बताना है कि इसमें अर्थालंकार का कौन सा भेद झलकता है। इसमें तो काजल सी रेखा, काजल की रेखा सी कतार है खजूर की, तो काजल सी, काजल की रेखा सी कतार है खजूर की, इस पंक्ति में क्या है, उपमा अलंकार है। इसमें क्या है, उपमा अलंकार है। ठीक है, यहाँ क्या हो रहा है कि यहाँ खजूर के वृक्षों की पंक्ति की तुलना किससे की जा रही है, तो काजल की रेखा से की जा रही है। ठीक है, यहाँ पे खजूर, यहाँ पे जो है कि खजूर के वृक्षों की पंक्ति की तुलना किससे की जा रही है, तो ये काजल किससे, तो काजल की रेखा से की जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, उपमा अलंकार होगा। अगला है, प्रेम अनदेखी राहों की तरह ही आकर्षण आकर्षक होता है। प्रेम अनदेखी राहों की तरफ तरह ही आकर्षक होता है, वाक्य का काल पहचानिए। ठीक है, प्रेम अनदेखी राहों की तरह ही आकर्षित होता है, इसमें कौन सा काल है हमको बताना है। तो ऑप्शन है पूर्ण वर्तमान काल, ऑप्शन बी है सामान्य वर्तमान काल, ऑप्शन सी है पूर्ण वर्तमान काल और ऑप्शन डी है सामान्य भूतकाल। तो इसमें कौन सा काल होगा? तो इसमें होगा सामान्य वर्तमान काल होगा। ठीक है, इसमें सामान्य वर्तमान काल होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है किसी की का यहाँ पे खाली स्थान है पाकर उसके पत, उसके प्रति यहाँ पे भी खाली स्थान है का भाव प्रकट करना आवश्यक होता है। दिए गए विकल्प में से सही का चयन कर रिक्त स्थान की पूर्ति करें। तो ऑप्शन है यहाँ पे अनुदान कृतज्ञ, ऑप्शन बी है मदद कर्ज, ऑप्शन सी है सहायता कृतज्ञ कृतज्ञता और ऑप्शन डी है उप, उपकार और गुलामी। तो इसमें क्या भरा जाएगा कि इसमें होगा कि किसी की किसी की सहायता, यहाँ पे सहायता, किसी की किसी का सहायता पाकर उसके प्रति उसके प्रति कृतज्ञता कृतज्ञता की भाव प्रकट करना चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है किस शब्द में गण का प्रयोग एक कर बहुवचन नहीं बनाया जा सकता है? किस शब्द में गण का प्रयोग कर बहुवचन नहीं बनाया जा सकता वो बताना है। तो ऑप्शन है नेता, ऑप्शन बी है देवी, ऑप्शन सी है भक्त और ऑप्शन डी है शिक्षक। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा कि देवी में हम गण का प्रयोग कर बहुवचन नहीं बना सकते, तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा? सही होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। देवी में हम क्या कर, क्या है कि देवी में हम गण लगाकर बहुवचन नहीं बना सकते। बाकी सब नेता में अगर हम गण लगा देंगे तो नेता का बहुवचन हो जाएगा नेतागण। भक्त में गण गण लगा देंगे तो इसका क्या हो जाएगा? इसका बहुवचन बन जाएगा भक्तगण। इसी तरह शिक्षक में गण लगा देंगे तो क्या हो जाएगा? तो शिक्षक गण हो जाएगा बहुवचन। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम। आगे अनुमति शब्द के लिए वाक्यांशों का चयन करें। अनुमति शब्द शब्द के लिए वाक्यांश का चयन करें। तो ऑप्शन है किसी कार्य की आज्ञा देना, ऑप्शन बी है किसी कार्य के लिए निर्देश देना, ऑप्शन सी है किसी कार्य के लिए आदेश देना और ऑप्शन डी है किसी कार्य के लिए सहमति देना। तो अनुमति शब्द के लिए वाक्यांश क्या होगा? तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा कि अनुमति के लिए क्या होगा? तो किसी कार्य के लिए सहमति देना, किसी कार्य के लिए किसी कार्य के लिए सहमति देना, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है दुखी क्यों होते हो जब भगवान देता है तो यहाँ पे खाली स्थान है देता है। ठीक है, यहाँ पे क्या भरा जाएगा आपको बताना है। मुहावरे द्वारा रिक्त स्थान की पूर्ति करें। तो ऑप्शन है ठोकर खाकर, ऑप्शन बी है छक्के छुड़ाकर, ऑप्शन सी है छप्पड़ फाड़कर और ऑप्शन डी है जोड़ तोड़ कर। तो यहाँ पे क्या होगा कि दुखी क्यों होते हो जब भगवान देता है तो छप्पड़ फाड़ के देता है, छप्पर फाड़ कर देता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है बंद उपसर्ग किस शब्द में है, ठीक है, बंद उपसर्ग किस शब्द में है हमको बताना है। तो ऑप्शन ए बस बदस्तूर, ऑप्शन सी बी है बदौलत, ऑप्शन सी है बदमाश और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। यहाँ बंद नहीं है, बद है, बद उपसर्ग किस शब्द में है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें, तो किस पे है, तो बदमाश में क्या है, ये बद उपसर्ग लगा है, ठीक है। अब ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है निम्नलिखित में से साधारण वाक्य का चयन करें, ठीक है, साधारण वाक्य बताना है। तो ऑप्शन है मैं आपसे सहमत नहीं हूँ, ऑप्शन बी है मैं आप आपसे सहमत नहीं हूँ, ऑप्शन सी है मैं आपसे कैसे सहमत हो सकता हूँ और ऑप्शन डी है मैं आपसे न सहमत हूँ न असहमत हूँ। तो इसमें साधारण वाक्य बताना है। तो इसमें साधारण वाक्य क्या होगा, तो इसमें साधारण वाक्य होगा कि मैं आपसे सहमत हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं भूल गया, मैं आपसे सहमत हूँ, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है मुझे विश्वास है कि आप अवश्य आएंगे, मैं वाक्य का प्रकार पहचानिए। मुझे विश्वास है कि आप अवश्य आएंगे, मैं वाक्य का प्रकार बताना है कि कैसा प्रकार है। तो ऑप्शन है सरल वाक्य, ऑप्शन बी है मिश्र वाक्य, ऑप्शन सी है संयुक्त वाक्य और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो मुझे विश्वास है कि आप अवश्य आएंगे, इसमें यह, यह वाक्य किस प्रकार का है, तो यह क्या है, यह मिश्रित वाक्य है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है निम्न में से किस वाक्य में विराम चिन्ह का सही प्रयोग हुआ है, ठीक है, विराम चिन्ह का किसमें सही प्रयोग हुआ है वो बताना है। तो ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए है कि आप शायद पटना में रह, रह, पटना के रहने वाले हैं। ऑप्शन बी है कि आप शायद पटना के रहने वाले हैं और ऑप्शन डी आप शायद पटना के रहने वाले हैं और ऑप्शन डी आप शायद पटना के रहने वाले हैं। तो किसमें क्या है, किसमें है, किसमें क्या है विराम चिन्ह का सही प्रयोग किया गया है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो आप शायद पटना के रहने वाले हैं, आप शायद पटना के रहने वाले हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन एक ही तरह से हो गया है, ठीक है, तो हम इसको सही कर देते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे संबोधन का चिन्ह है, ठीक है। तो इसके अनुसार हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो आप शायद पटना के रहने वाले हैं, ये ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम। अगला है निम्न पहेली के सही उत्तर का चयन कीजिए। लाल बैल खड़े हैं, करिया बैल भागत हैं। लाल बैल खड़े हैं, करिया बैल भागत हैं। ऑप्शन बी है ओला, ऑप्शन बी है नारियल, ऑप्शन सी है आग और धुआं और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो लाल बैल खड़े हैं, करिया बैल भागत हैं, इस पहेली का सही उत्तर होगा क्या है, आग और धुआं। यहाँ पे क्या है, इस पहले का सही अर्थ होगा आग और धुआं। यहाँ आग, आग के लिए क्या है, तो आग, आग का यहाँ क्या है, लाल बैल, बैल के लिए प्रयोग किया गया है, लाल बैल के लिए आग का प्रयोग किया गया है और धुआं के लिए काला बैल का, काला बैल का। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे दोहा, चौपाई, सवैया, सोरठा आदि की प्रथमावली के अंत में निम्न में से कौन सा विराम चिन्ह प्रयोग होता है। ठीक है, दोहा, चौपाई, सवैया, सोरठा आदि की प्रथमावली के अंत में निम्न में से कौन सा विराम चिन्ह प्रयोग होता है। तो ऑप्शन है अल्प विराम, ऑप्शन बी अर्ध विराम, ऑप्शन सी पूर्ण विराम और ऑप्शन डी विस्मयादि बोधक। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो दोहा, चौपाई, सवैया, सोरठा आदि की प्रथमावली, प्रथमावली चरण के अंत में क्या होता है, अल्प विराम का प्रयोग होता है। अल्प विराम यानी कामा का, ठीक है, अल्प विराम का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का उदाहरण है। अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का उदाहरण हमको बताना है कि क्या है। तो ऑप्शन ए है मुख चंद्र मा है, ऑप्शन बी है चरण कमल बंदी हरि राई, ऑप्शन सी है पीपल पात सरिस मंडोला और ऑप्शन डी है पात भरी सहरी सकल सुत बारे बारे। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें होगा कि पात भरी सहरी सकल सुत बारे बारे, ये क्या है, ये अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है दाता का विलोम शब्द लिखिए। ठीक है, दाता का विलोम शब्द हमको बताना है क्या होगा। तो ऑप्शन ए दानी, ऑप्शन बी है याचक, ऑप्शन सी है पाचक और ऑप्शन डी है दायक। तो दाता का क्या होगा विलोम? तो दाता का होगा याचक, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है कल्पना का विशेषण शब्द है। कल्पना का विशेषण शब्द क्या होगा? तो ऑप्शन ए काल्पनिक, ऑप्शन बी है काल्पनिक, ऑप्शन सी है कल्पानिक और ऑप्शन डी है कल्पना। तो कल्पना का विशेषण शब्द क्या होगा? तो कल्पना क्या है, ये भाववाचक संज्ञा है और इसमें क्या होगा, इसमें अगर हम एक प्रत्यय लगा देंगे तो ये क्या बन जाएगा, विशेषण बन जाएगा। ठीक है, तो कल्पना में एक अगर प्रत्यय हम लगा देंगे तो ये क्या बन जाएगा, तो ये बन जाएगा, ये बन जाएगा काल्पनिक। काल्पनिक तो कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, अगला है वह व्यक्ति जो दिन में केवल एक बार भोजन करता है कहलाता है। वह व्यक्ति जो दिन में एक बार केवल एक बार भोजन करता है वो क्या कहलाता है? तो ऑप्शन ए एकाहारी, ऑप्शन बी अल्पाहारी, ऑप्शन सी भिक्षु और ऑप्शन डी संन्यासी। तो वह व्यक्ति जो दिन में केवल एक बार भोजन करता है वो क्या कहलाता है? तो वो एकाहारी कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है कुमार का एक अर्थ है। ठीक है, कुमार का एक अर्थ बताना है कि क्या होगा। तो ऑप्शन ए प्रभाव, ऑप्शन बी है हीरा, ऑप्शन सी है तोता और ऑप्शन डी है गौतम। तो कुमार का अर्थ क्या होगा? तो कुमार का अर्थ होगा गौतम। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम।
अगला है अर्थ के आधार पर निम्नलिखित वाक्य का भेद बताइए, ठीक है। अर्थ के आधार पर निम्नलिखित वाक्य का भेद बताना है। ईश्वर करे आपकी यात्रा शुभ हो, ईश्वर करे आपकी यात्रा शुभ हो, ये अर्थ अर्थ के आधार पर इसमें भेद बताना है कि कैसा भेद। तो ऑप्शन ए संदेहवाचक, ऑप्शन बी है विस्मयादिबोधक, ऑप्शन सी इच्छावाचक और ऑप्शन डी संकेतवाचक। तो इसमें क्या होगा? तो ईश्वर करे आपकी यात्रा शुभ हो, यह क्या है? यह अर्थ के आधार पर क्या है? ये इच्छावाचक शब्द, इच्छावाचक वाक्य है, ठीक है। ये क्या है? अर्थ के आधार पर इच्छावाचक वाक्य है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है निस्तेज का संधि विच्छेद है। निस्तेज का संधि विच्छेद बताना है। तो ऑप्शन ए निह प्लस तेज, ऑप्शन बी है नित प्लस तेज, ऑप्शन सी है निस प्लस तेज और ऑप्शन डी है निर प्लस तेज। निस्तेज का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो निस्तेज का सही संधि विच्छेद होगा निहि प्लस तेज, ठीक है। निह प्लस तेज, ये क्या होगा? इसका सही संधि विच्छेद होगा। कौन सा संधि होगा? तो ये विसर्ग संधि होगा, विसर्ग संधि होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा? तो विसर्ग संधि होगा। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है जो शब्द विशेषण अथवा क्रिया विशेषण की विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं? जो शब्द विशेषण अथवा क्रिया विशेषण की विशेषता बताते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो ऑप्शन ए विशेष है, ऑप्शन बी है प्रविशेषण, ऑप्शन सी है परिमाणवाचक विशेषण और ऑप्शन डी है सार्वनामिक विशेषण। तो जो शब्द विशेषण अथवा क्रिया विशेषण की विशेषता बताते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम प्रविशेषण कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है माल गोदाम में समास है। माल गोदाम में समास है तो ऑप्शन है तत्पुरुष, ऑप्शन बी अव्ययी भाव, ऑप्शन सी है द्वंद्व, ऑप्शन सी है बहुव्रीहि। तो माल गोदाम का स... में कौन सा समास होगा हमको बताना है। तो माल गोदाम का समास विग्रह करेंगे तो ये क्या होगा? तो इसका होगा माल के लिए गोदाम, माल के लिए गोदाम। तो इसमें कौन सा अलंकार होगा, सॉरी कौन सा समास होगा? तो यहाँ पे के लिए का प्रयोग हुआ है तो ये क्या है? ये तत्पुरुष समास है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, अगला क्वेश्चन है कि मोहन नहीं आने वाला है वाक्य है। मोहन नहीं आने वाला है यह कैसा वाक्य है हमको बताना है। तो ऑप्शन ए बलदायक, ऑप्शन बी है संदेहवाचक, ऑप्शन सी है स्वीकारात्मक और ऑप्शन डी है यहाँ पे नकारात्मक है। ये नकारात्मक वाक्य है। तो मोहन नहीं आने वाला है कैसा है? तो ये नकारात्मक है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है निम्नलिखित वाक्य का शुद्ध रूप है, ठीक है, इसका शुद्ध रूप बताना है। तो आप अब आप जा सकता है, अब आप जा सकता है, इसका शुद्ध रूप हमको बताना है। तो ऑप्शन ए अब आप जा सकता हो, ऑप्शन बी अब आप जा सकते हो, ऑप्शन सी अब आप अब जा सकते हो और ऑप्शन डी अब आप जा सकते हो है। तो इसमें इसका शुद्ध रूप क्या होगा?
तो इसका शुद्ध रूप होगा कि अब आप जा सकते हैं, अब आप जा सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, साहित्य गुंजन नामक साहित्यिक पत्रिका कहाँ से प्रकाशित हुई थी? साहित्य गुंजन नामक साहित्यिक पत्रिका कहाँ से प्रकाशित हुई थी? तो ऑप्शन ए रतलाम, ऑप्शन बी है जबलपुर, ऑप्शन सी है नागौद और ऑप्शन डी है इंदौर। तो साहित्य गुंजन नामक साहित्य पत, साहित्यिक पत्रिका कहाँ से प्रकाशित हुई थी? तो ये ये इंदौर से प्रकाशित हुई थी। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो चलिए आज की इस क्लास में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।